दोस्तो हर वेक्ति अपने जनम से ही अनूठा है यानि सभी में कुछ न कुछ विशेश ऐसा है जो हमें औरों से अलग करता है यही विशेशता है तै करती है कि हम कौन हैं, हम किस परिवार से बिलोंग करते हैं और हम किस परिस्थी में कैसा वहवार करेंगे आपने देखा होगा कई जगे जैसे एक्जाम के वक्त में या किसी क्लास में या किसी पार्टी में कोई ना कोई ऐसी लड़की या लड़का होता है जो बिल्कुल चुप चाप किसी कोने में खड़ा रहता है वो ना तो किसी को देख रहे होते हैं ना किसी को कुछ कहते हैं इसके बावजुद कुछ लोग उनसे बात करने की उनके पास जाने की रूची जताते हैं वो सिर्फ इसी वज़ा से होता है कि उनकी personality उनका attitude इस तरह का होता है कि हम उनसे बात किये बिना रही नहीं पाते अब उसी party में या exam hall में भी कोई ना कोई ऐसा भी होता है जो होता तो शान्त ही है पर हम उसकी तरफ देखते भी नहीं है ऐसा क्यों होता है ये सिर्फ और सिर्फ खुपसूर्ती attraction और attitude का खेल है और यही चीज में आपको समझाने वाला हूं कि अपनी personality ऐसी कैसे बना सकते हो कि लोग तुमें पसंद करेंगे ही करेंगे तुम अच्छा दिख कैसे सकते हो कैसे कोई तुमसे बात करने में interest दिखाएगा ये बात जान लो कि अच्छा दिखना बहुत जरूरी है एक example देता हूं तुमने bread तो जरूर देखी होगी या खाई भी होगी सो में से 89% लोग bread के packet में से first bread वो जो मोटे वाला bread होता है वो हटा देते हैं और उसके नीचे के bread खाते हैं सिर्फ उसके अजीव दिखने की वज़ा से यह दुनिया है साब अगर आपको अलग दिखना है तो आपको अलग बनना ही पड़ेगा तो क्या है वो टिप्स जो आपको अलग दिखाएंगे चलिए शुरू करते हैं देखो यार भारी बदलाफ दिखाने के लिए आपको अंदری बदलाफ करने ही पड़ेगे तो सबसे पहले तो positive रहो हमेशा situation कैसी भी हो उसमें सिर पकड़ कर बैटने की बजाए उससे बाहर आने की सोचो बस ये सोचो कि मैं ये कर सकता हूँ और मैं ये जरूर करूँगा अब dress, hairstyle और किसी occasion पर जाने का धंग आपको आना ही चाहिए भाई dressing sense तो आपको हो नहीं चाहिए हम किसी लड़की ये लड़की को पलट कर क्यूं देखते हैं सिर्फ उसके चलने और कपडों के धंग से यार आप लाल पैंट और पीली shirt पैन कर निकलोगे और फिर ये सोचो कि मैं सबसे अलग दिख रहा हूँ तो ये नहीं हो पाएगा किसी से fashion tips लो या actor और models के कपड़े देखो किसी भी चीज को जबरदस्ती मत पैनो टी-शेट्स या shirts पैनो और फिर ये देखो कि आप पर suit कर रही है या नहीं शेट, जिन्स, टी-शेट पैनने का ढंग देखो कि कहीं से शेट भार तो नहीं निकल रही है ये trousers ज्यादा खुला तो नहीं है जितना हो सके fitting के कपड़े पैनो और जहां जा रहे हो उस हिसाब से कपड़े पैनो बालों को फाल्तू color मत करवाओ natural हैने दो चलो तो face को सामने या नीचे रखो फाल्तू ताग जा करते हुए मत चलो किसी भी लड़के या लड़की को पलटकर मत देखो ना ही कुछ comment करो इससे आपकी personality पर बहुत बुरा फरक पड़ेगा अब कई जाने के बाद या अपने दोस्तों के साथ आपने देखा होगा कई लोग बड़े खीकी करते हुए बात करते हैं उससे उसकी personality तो जाहिर होई जाती है उसके साथ बागी लोग भी डिस्ट्रब होते हैं हसो बहुत हसो पर हसते हुए ये ध्यान रखो कि आप हो कहां और बोलो तो दीरे बोलो चिला चिला कर नहीं आपकी हसी आपकी बोली हैसी हुनी चाहिए कि लोग आपके दिवाने हो जाएं किसी से पहली बार मिल रहे हो तो जितना हो सके कम बोलो और चेप मतो दूरी बना कर रखो थोड़ी सी जो पूछो वो प्यार से पूछो और जो सामने वाला पूछे सिर्फ उसका जवाब दो और ये ध्यान रखो कि आप चाहे जहां भी हो आपके चाहरे पर एक positive smile बनी रहनी चाहिए इससे सामने वाला आपसे बात करने में इंटर्स दिखाएगा खुद को हमेशा cool रखो आप जिसे पसंद कर रहे हो उसे special feel करवाओ कभी घुसा मत करो अगर नाराजगी जता नहीं है तो चुपी से जताओ वो शक्स जिसे तुम पसंद कर रहे हो अगर तुमारी खामोशी समझ रहे तो वो भी तुमें पसंद करता है और जो तुमारी खामोशी नहीं समझ रहा उसके सामने बोलने से भी कोई फाइदा नहीं है और लास्ट टिप्स यह है कि अपनी body language पर तो especially ध्यान देना चाहिए यहर आपके बोलने का, उटने का, बैटने का तरीका आपके व्यक्तित्फ यानि आपकी personality को दिखाएगा खुद के अंदर जाको अगर आप English या कोई भी language बोलने में हडबडाते हो या किलियर नहीं बोल पाते तो उसे दूसरों के सामने इस्तेमाली मत करो क्योंकि दूसरों को सिर्फ हसी उड़ाने का बहाना चाहिए तो वो बहाना उन्हें दो ही मत ऐसी चीज़ों की practice आप सिर्फ अकेले में ही करो तो यार इस वीडियो में इतना ही अगर आपको personality development पर और वीडियो चाहिए तो प्लीज मुझे जरूर बताना और इस वीडियो को like, comment, share करना मत बूलना तो अभी के लिए बस इतना ही मिलती है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद